हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में, जिसमें हम लेके आए engineering ग्राफिक्स एंड डिज़ाइन की पूरी की पूरी सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन। और ओवरऑल देखा जाए तो ये सब्जेक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पे ये पीछे देख रहे हो engineering ड्राइंग्स में आपको बेसिकली यही सब कुछ करना रहता है एमिंग के साथ। और ये इसमें देख रहे हो ऐसे काफ़ी सारे ऐसे इंस्ट्रूमेंट आपको बाजार से लेने होंगे। अगर हम सबसे पहले ओवरव्यू से स्टार्ट करें तो इसका Credit है फोर और कोड है इसका three one one zero thirteen. इसके थियरी मार्क्स हंड्रेड है और Practical मार्क्स फिफ्टी है। सो कुल मिला के ये वन फिफ्टी मार्क का सब्जेक्ट है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके GTU के एग्जाम के लिए। ये सब्जेक्ट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर हम सिलेबस की बात करें, सिलेबस इसका काफ़ी बड़ा है, बट अगर हम प्लानिंग के साथ इसकी प्रिपरेशन करें तो इसमें आपको काफ़ी अच्छा मार्क्स आ सकते हैं। जैसे कि introduction to engineering graphics, loci of point, engineering curve, projection of points and line, projection of plane, projection of solid, section of solid, orthographic projection, isometric projection, computer aided drawing. अगर हम इन सभी को देखें तो ओवरऑल आपको लगेगा कि सिलेबस काफ़ी बड़ा है, सब्जेक्ट्स हार्ड है, बट इसमें कुछ पॉइंट ऐसा है जो GTU में हर साल रिपीट होता है। यानी कि आप ये देखिए engineering कर्व, इसके अंदर दो तीन क्वेश्चन हर साल GTU के एग्जाम में होते ही है। वैसे ही GTU में एक सात मार्क का क्वेश्चन आता है, उसमें इन दोनों में से ऑप्शन में कोई एक क्वेश्चन आपको होगा और ये दोनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो इसमें से कोई एक पे अच्छे से आप मास्टरी कर लेना, सो आपके सात मार्क आराम से मैं गारंटी के साथ कह सकता कह सकता हूँ कि सात में से सात मार्क आने के पूरे के पूरे चांसेस है। अब हम बात करते हैं Practical की। सो यहाँ पे मैंने केवल पांच ही Practical मेंशन किए हैं क्योंकि ये पांचों के पांचों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आईएमपी इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप इसमें से प्रिपरेशन करोगे, इसमें आप अच्छे कैनवास बनाओगे तो आपको वाइवा में काफ़ी फर्क पड़ेगा। कैनवास का मतलब आपको इसमें कैनवास बनाने पड़ेंगे, आपके सर जैसे ही आपको गाइडेंस करेंगे उसके हिसाब से आपको कैनवास क्रिएट करने होंगे। सो उसमें loci of point, engineering curves, projection of line and solid, development of surface, orthographic and isometric projection. और जैसे कि मैंने इससे पहले मेंशन किया कि इन दोनों में से एक क्वेश्चन आपको सात मार्क में आएगा ही आएगा। सो मैं मेरे हिसाब से आप इन दोनों में से कोई भी एक पे ज़्यादा फोकस करना है, सो आपको दोनों करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों काफ़ी हार्ड है, डिफिकल्ट है और दोनों में काफ़ी आपको डिफिकल्टी आएगी सॉल्व करते हुए, बट आपको जो ईजी लगता हो उस पर ही फोकस करना है तो आपको सात में से सात मार्क आने के काफ़ी चांसेस है। अब हम यूट्यूब लर्निंग की बात करते हैं क्योंकि engineering ड्राइंग्स में ऐसा रहता है कि शायद आपकी फैकल्टी आपको जो समझा रही है वो आपको समझ में नहीं आए और या फिर आपकी फैकल्टी ठीक से समझा नहीं पाई कोई भी रीज़न से, यूट्यूब पे आप इसको सब्जेक्ट को काफ़ी अच्छी तरह से लर्न कर सकते हो, क्योंकि यूट्यूब पे काफ़ी सारे ऐसे चैनल है जो इसने इतनी अच्छी तरह से आपको एक्सप्लेन किया है कि आपको इसमें काफ़ी अच्छे से समझ में आएगा, काफ़ी अच्छे से अंडरस्टैंडिंग होगी। क्योंकि मैंने खुद यूट्यूब पे से ही ये पूरा सब्जेक्ट लर्न किया था, मैंने खुद ने ये मानस पटनायक की चैनल है, इतनी अच्छी तरह से उस बंदे ने आपको एक्सप्लेन किया है। सो आप यूट्यूब पे से हो सके तो सीखना, अदरवाइज आपकी फैकल्टी अच्छा पढ़ाती हो तो, तो कोई चांस ही नहीं है, दिक्कत ही नहीं है। सो यहाँ पे मैंने तीन चैनल मेंशन किए, first first year engineering drawing, Manas Patnaik और engineering ग्राफिक्स। ये तीनों की तीनों काफ़ी अच्छी है और मैं स्पेशली ये मानस पटनायक की आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ। तो ये काफ़ी अच्छी है, यूट्यूब पे से आप लर्न कर सकते हो। अब तक आपने देखा कि इसके अंदर कौन-कौन से अच्छे अच्छे प्रैक्टिकल्स है और आईएमपी है जो वाइवा में भी आपको काम आ सकते हैं। बट अब हम देखते हैं कि इसमें कौन-कौन सी अच्छी अच्छी बुक्स है। बुक्स फाइंड करने के लिए मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि बुक्स को कैसे फाइंड करते हैं। सो, इस वीडियो में मैं अगेन आपको एक बार एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे ही आप GTU के वेबसाइट पे बुक्स का सिलेबस का एक पीडीएफ होता है वो डाउनलोड करते हो, सो उसमें कुछ इस तरह का पीडीएफ है। ये आपके सामने आप पीडीएफ ही देख रहे हो, आप देख सकते हैं engineering ग्राफिक्स, ये भले ही पुराना है बट बुक्स में और सिलेबस में ज़्यादातर चेंजेस नहीं है। आप देख सकते हो कि ये सारा का सारा इसमें सिलेबस रहता है। इसके आप जैसे ही दूसरे पेज पे आते हो तो यहाँ पे लिखा है reference book. सो इसमें ये सारी की सारी अच्छी अच्छी reference book है। जैसे ही आप यहाँ पे देख रहे हो, ये मैंने जूम किया, सो एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे आपने आपको पांच अच्छी अच्छी बुक्स दे रखी है। सो इन पांचों बुक्स को आप गूगल पे सर्च करोगे सो आप वहां से इसकी पीडीएफ ढूंढ सकते हो। अदरवाइज दूसरी बात कि आपको ये बुक फाइंड करनी है सो इसको आप टेलीग्राम में भी ढूंढ सकते हो। और तीसरी बात कि आपकी college की लाइब्रेरी में भी ये सारी की सारी बुक्स अवेलेबल है। सो reference book को आप कहीं से भी ढूंढ सकते हो और अगर आपको कहीं से भी reference book नहीं मिले सो आप टेलीग्राम में रिक्वेस्ट करोगे सो वहाँ से आपको ज़रूर ये सारी की सारी बुक्स मिल जाएगी। और इसमें ये जो पहली बुक है पीजे शाह एस चंद, उसने उसकी बुक इतनी अच्छी है, मैंने खुद उसमें से ही पढ़ाई की थी। और text book of engineering graphics by PJ Shah and S Chand, ये काफ़ी अच्छी बुक्स है। बट ये ऐसा नहीं बोल रहा हूँ ये सारी अच्छी नहीं है, मैं मैंने ये वाली बुक्स में से पढ़ाई की थी, बट ये सारी बुक्स भी अच्छी है। आपकी लाइब्रेरी में जो भी बुक्स है आप वहाँ से इस सब्जेक्ट्स की बुक को इश्यू कर सकते हो, तो आपको काफ़ी फर्क पड़ेगा। उसके बाद इस पीडीएफ में काफ़ी अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन है, जैसे कि कोर्स आउटकम, आपने ये सब्जेक्ट सीख लिया उसके बाद आपको क्या क्या बेनिफिट हो सकता है। उसके बाद इसमें दे रखा है लिस्ट ऑफ Practical जो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है। उसके बाद ये सारी डिटेल्स है, आप एक बार जरूर चेक कीजिएगा। मेजर इक्विपमेंट कौन कौन से चाहिए ये सारे यहाँ पे है। List of open source software और लर्निंग वेबसाइट। सो एनपीटीएल की वेबसाइट पे आपको ये सारी की सारी डिटेल्स आपको इसमें अच्छे से एक्सप्लेन किया है। और दूसरी बात कि इसमें से आपको नहीं देखना है सो आप यूट्यूब पे से तो देख ही सकते हो ऑब्वियसली। सो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन पीडीएफ में रहती है।
अगर हम क्वेश्चन पेपर की बात करें तो सारे के सारे GTU के question paper G T U dot A C dot in की वेबसाइट पे अवेलेबल है। पेपर इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि GTU में ज़्यादातर क्वेश्चंस ऐसे रहते हैं जो हर साल रिपीट रहते हैं, जिसको आईएमपी क्वेश्चन भी कहते हैं। सो इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करना, क्योंकि उससे भी आपके मार्क में काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा। और ये सारे के सारे विंटर और समर के पेपर GTU की वेबसाइट पे अवेलेबल हैं। अगर आपको वीडियो रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला ही है, आप वहाँ पे अपने कमेंट करके डाल दीजिएगा। Thank you guys for watching this video. If you like my video then hit that like button, and if you have doubt then ask me in the comment section, and do share this video with your friend, and if you haven't subscribed my channel then please subscribe my channel and press the bell icon for the latest notification.